दोस्तो नमस्कार, आज का वीडियो है हमारा फैन मोटर की फिनिसिंग के बारे में आज की वीडियो में इस मोटर के हम कनेक्शन निकालेंगे इसको कम्प्लीट व्याइंटिंग तो हमने कर दिया था और इसकी जो कनेक्शन लीड है ये वाली आपने देखा था तो 3-phase की ये motor है, 24-salot की motor है और 1400 rpm की है इसके connection किस तरह से करने हैं और किस तरह से इसकी finishing करनी है और इसका data क्या है, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है तो वीडियो काफी ज़्यादा interesting और knowledgeable होने वाला है वीडियो को लाइक अभी से कर दें और चैनल पर नए है तो चैनल को subscribe जरूर कर लें क्योंकि ऐसे ही knowledgeful वीडियो आपको यहां पर मिलते रहते हैं तो मैं हूँ आपका दोस्त भारत जांगिड और आप देख रहे हैं हमारा YouTube चैनल Electric Solution तो आए दोस्तो शुरू करते हैं वीडियो सबसे पहले दोस्तो इस टेटर को रख लेते हैं connection नीचे की तरफ करके कपड़ेगे उपर जिससे कि यह नीचे से गिसेंगे नहीं अब यहांपर दोस्तों यह देखी यह वाला separator थोड़ा सा down रह गया तो इसकी जगह पर हम यहांपर ग्लास पेपर लगाएंगे तो यह देखी ग्लास पेपर का टुकड़ा लगा दिया है आप देखकत नहीं अब यहांपर धागा ले लिया है हमने और यहां से अब इसकी शिलाई स्टार्ट करते हैं तो अच्छे से टाइट खेंच कर बांधना है सभी कौाइलों को ये दिखी इस तरीगे से तो नाइलोन का अच्छी क्वालिटी का धागा हम यहाँ पर यूज कर रहे हैं और हाथ के आथ हैमर से इसको फिनिशिंग करते रहना है तो ये दिखी सभी सलोटों के बीच में से हर एक कौाइल में से आपको धागा निकालना है और इस तरीगे से करना है ताकि पूरी जो कौाइल है अच्छे से कवर हो जाए तो ये दिखी यहाँ पर धागा हमारा complete हो चुके है यहाँ पर इसको stop करते हैं एक्स्ठा धागे को कट कर देते हैं तो यह धागा इधर से हमारा हो चुके है अब यहाँ पर strategically को इस तरह से रख लेंगे आप यहाँ पर connection के wire इनको बहार निकाल लेंगे उससे पहले दोस्तों यह एक joint है, इसको लगा लेते हैं, इसको छील लेंगे joint को, एक्स्ट्रा जो वायरे इसको cut कर देंगे, paste लगाएंगे, यहाँ पर इसको soldering भी करेंगे, हम कच्चा joint ने रखेंगे, पक्का लगाएंगे, PVC वाला 1 mm का sillew लगाएंगे और इसको hit कर यह बिल्कुल waterproof, बिल्कुल moisture proof हो जाएगा, उपर से एक number का app class का sillew लगा देंगे, और यह हमारा joint बिल्कुल लग गया है, अब यहाँ पर दोस्तों यह सभी connection के जो वायरे इनको बाहर निकाल लेते हैं, अब हमारे पास यहाँ पर 12 वायर हैं, 6 अंदर के और 6 बाहर के, तो देंगे, एक से चार में, तो कैसे joint करना है, इसके लिए मैं आपको बताता हूँ, तो सबसे पहले तो यहाँ पर हम सभी वायर के अंदर सिल्यू डाल लेंगे, उसके बाद में मैं आपको बताता हूँ, कैसे कैसे इसको joint करना है, कैसे connection निकालने हैं इसके आपको star या delta में, अब यहाँ पर देखिए दोस्तो हमने सिल्यू डाल दिये सभी वायर के अंदर, टोटल हमारे 12 वायर हैं, 6 अंदर के हैं, अंदर के जो हमारे सिरे हैं, उनके उपर white सिल्यू लगाई है हमने, देख पा रहे हैं, और जो बाहर के सिरे हैं हमारे बाहर के जितने भी सिरे हैं, छे के छे, उनके उपर हमने यहां पर येलो सिल्यू लगाई है, एक नमबर की सिल्यू का हमने यहां पर यूज किया है, तो यह देखी यहां पर यह बाहर का सिरा है, इसके बाहर का है, यह फुल चेन नहीं किया है, इसलिए अंदर से आ रहा है, तो यह इस कोईल का बाहर का है इसके बाद में ये इसके बाहर का है तीन लगातार हमने बाहर के सिरे ले लिये हैं इसके बाद में आपको क्या करना है तो ये देखी तीन सिरे हैं तो इनको हमने एक जगे छोड़ दिया है तो ये हमारे connection है इसके बाद में ये coil है जो हमारी जो सबसे last में डाली है हमने उससे कोई मतलब नहीं है कोई सी भी ले सकते हैं इसका coil का अंदर का सिरा तो अंदर का सिरा ये white वाला हो गया इसके बाद में अंदर के दो wire छोड़ने हैं आपको ये देखिए एक और दो और चोथा जो सामने बाहर का आएगा इसके बिल्कुल सामने अपोजिट जो सामने सामने वाली जो अपोजिट कोई है ये वाली ये देखिए आपर ये दो सिरे छोड़ने हैं आपको दो, एक और दो ये छोड़ने के बाद में ये wire आएगा आपका तो ये एक से चार में जुड़ेगा तो ये यहाँ पर हमने जोड़ दिया है इसके बाद में ये वाली कौइल लेनी है इधर चल रहे हम तो इस कौइल का अंदर वाला सिरा लेंगे इसको भी इसी तरीके से जोड़न करेंगे यहाँ पर एक और ये वाला wire छोड़ दिया है और यह यहां पर यहां पर देखी यहां पर यह चोथे में जुड़ गया है एक दो तीन यह चोथे में बारके में जुड़ गया है इसी तरीके से फिर यह वाला है इसके यह बार का सिरा है और यह वाला इस कोईल का अंदर का सिरा है तो यह हमने यहां पर इसी तरीके से यहां पर joint कर दिया है यह देखे एक दो तीन और यह चोथा इसके बाद बाहर का आ रहा है तो यह बाहर जोड़ दिया है और जो तीन सिरे हमारे अंदर के बच गए हैं यह देखें यहां पर और यह तीन बाहर के बच गए हैं यह हमारे connection की lead निकलेंगी जिनमें हमारी यह lead रखी तो इनको यहां पर joint लगा के pack कर देंगे तीन lead हम बाहर निकाल देंगे तो यह star बन जाएगा हमें ज़रुत है delta में motor को चलाने की तो हम 6 की 6 lead निकालेंगे तो वह कैसे निकालेंगे उसका भी मैं बताता हूं तो इनका joint हम पूरे तरीके से joint लगा लेते हैं उसके बाद मैं आपको बताता हूं अब देखिए यहां पर सभी joint के अंदर तीन नंबर का सिल्यू डाल दिया है और सभी wire को हमने यहां पर छीला है तो यह देखिए यह हमारा last joint है और सभी का extra wire यहां पर हम कट कर लेते हैं तीन joint है हमारे connection के तो यह joint लग चुके हैं अब यहां पर हम इस यहां पर soldering करेंगे तो उससे पहले paste लगा लेंगे अब यहां पर soldering करेंगे तो हम इसमें joint बहुत ही अच्छे तरीके से लगा रहे हैं क्योंकि बहुत ही ज्यादा मैनत होती है इसको winding करने में तो यह हमारा soldering यहां पर हो चुका है तीनों joint के उपर अब यहां पर एक mm का PVC वाला सिल्यू लेंगे और एक एक टुकड़े यहां पर soldering का जितना भी हमारा connection का हिस्सा है उसके उपर लगा देंगे तो यह दिखिए अब इनको heat कर देंगे यह बिल्कुल fix हो जाएगी चिपक जाएगे बिल्कुल यह lamination type हो जाएगा बिल्कुल इसके उपर बिल्कुल joint हमारे लग चुके है अब यहां पर दोस्तों यह दिखिए चेव आ रहें यह वाले बहार के सिरह है और यह वारे अंदर के सिरह है तो यह इस तरीके से set कर लेंगे इनको यह भी इधर से घूमकर आ जाएगे वाइट वाले यह अंदर के हैं यह इस तरीके से रहेंगे तो यहां पर ग्लास टेप का यूज करूँगा मैं यह दिखिए कनेक्शन के नीचे लगाएंगे क्वाइल के उपर ताकि कनेक्शन की हीट क्वाइल के उपर नहीं जाएगी एक टुकड़ा इधर भी लगा देते हैं इनको भी छील लेंगे दोस्तों तो यहां पर छीलने से क्या तो यह रहेंगी ब्राउन और यह और इक साथ रहेंगी इसके बाद में रैड और यह ब्लैक एक साथ रहेंगी अब यहां पर सीरीज से एक बार चेक कर लेते हैं फिक लीड जोडने से पहले तो देखते हमें किसी पर नहीं आ रही है ठीक है विल्कुल इसके बाद में उससे अंदर वाले दोनो तार यह भी दोनों यहांपर continued आ रही है और यह बीच-बीच के वायर है तो जो continuity आ रही है उसी पर हम वायर जोडेंगे तो बिलकुल ठीक है, कहीं पर cross वगणरा कुछ नहीं है तो ये दोस्तो ये देखी, grey और sky blue, तो ये grey wire हमने यहाँ पर, yellow के साथ joint कर दिया है, जो सबसे बाहर का है और सबसे बाहर का white wire लिया है उसके साथ में यहाँ पर sky blue तो extra wire cut कर देते हैं यह हमारे दो लीड जुड़ चुकी है इसके बाद में ओरेंज और यह ब्लैक है जो इसको जोइंट करेंगे यह ओरेंज रखते हैं और ब्लैक वायर को यहाँ पर वाइट सिल्यू वाले पर जोइंट कर दिया है हमने और इसके बाद में ओरेंज वाले को यह येलो सिल्यू के उपर जो कि हमारे साइड साइड से दूसरे नंबर है और यह रैड और ब्राउन इसको लगाएंगे तो रैड को दोस्तों यह देखिए हमने यहापर वाइट सिलिव के उपर जो कि लास्ट का है अंदर वाला और यह लास्ट का है अंदर वाला यह बीच-बीच के वाइर हैं दोनों यह हमने लगा दिये हैं अब यहां पर पेश्ट लगाएंगे 6 के 6 लेडों के ज्वेंट के उपर क्योंकि हम करेंगे इसके उपर तो अच्छे से सोल्डिंग करने के लिए फेश्ट का यूज करना जरूरी है तो यह कर लेते हैं फटाबट से इसको सोल्डिंग तो यह देखिए बहुत ही अच्छे तरीके से इस मोटर में हमको पूरा काम करना पड़ रहा है क्योंकि मोटर काफी कोश्टली है और मतलब बार बार यह जलने का जंजट भी नहीं रहना चाहिए बिल्कुल प्रोफेश्नल तरीके से इसमें वर्क करना पड़ेगा तो फूरी सॉल्टिंग हो चुकी है इसके बाद में तीन अमका सिल्यू लेंगे PVC वाला उसके च्छे पीस हमने यहाँ पर कट कर लिये हैं यह देखिए आदा आदा इंच के टुकडे कट किये हमने और इसको हम जुएंट के उपर चड़ा देंगे तो सभी लेडों में यह टुकडे डाल लेते हैं तो यह हमारे डल चुके हैं heatproof सिल्यू और इसको यहाँ पर heat कर देते हैं joint के उपर यह बिल्कुल set हो जाएगी joint के उपर तो यह देखिए connection की जो heat है बिल्कुल इसके बाद में बाहर नहीं आपाएगी तो यह बिल्कुल सेट हो जाती है, हीट से बिल्कुल चिपक जाती है, तो यह दीखिए, फूरा, अब यहाँ पर तीन एम का हम ग्लास सिल्यू लेंगे, एप क्लास वाला, तो इसके भी 6 पीस यहाँ पर 2-2 इंच के टुकडे कट कर लिए हैं, और इनको इसके उपर डाल दें च्छे के 6 लीडों में सभी में डाल लेंगे इनको भी, तो यह दीखिए यहाँ पर, और यह रैड में, तो यह सभी में यहाँ पर 2-2 इंच के टुकडे हमने तीन नमबर के डाल दिये हैं, तो यह यहाँ पर सेट कर लेंगे वायरों को, अब यह तीन कनेक्शन के वायर सीरिज में लगे हुए हैं, दोनों वायर के अंदर, वाइट वाले जो कि मोटर हीट होने पर पैनल को ओफ कर देते हैं, तो इसको कोईल के बीच में डाल देंगे, दोनों उटोकट यहाँ पर हमने थर्मश्टेट डाल दिये हैं, और इनको यहाँ पर बांद देंगे अच् करके तो अंदर से भी इसको सेट करते रहना है क्योंकि अंदर जो एल्मिनियम हाउजिंग आएगी बार की तरफ भी वायर टच नहीं करने चीए तो यह देखी यहां पर धागा हमारा कंप्लीट हो चुका है अंदर की तरफ से भी सेफ देख पा रहे हैं को दिक्कत नहीं आए कैसे यह पेपर है जो नीचे बैठ जाएंगे और बार की तरफ इस टेटर में रगड नहीं मारेंगे तो यह देखी सभी पेपर प्रेस हो चुके हैं मोटर की जो वाइंडिंग की फिनीसिंग बहुत ही शांदार आई है इस टेटर को रखते नीचे अब यहां पर यह जो अ ओटो कट की भी ओक्के आ रही है अर्थिंग बिल्कुल नहीं है ओटो कट से कंटिनुटी चेक कर लेते हैं एक बार मोटर की तो यह देखी स्काइबलू से ग्रे पर कंटिनुटी आनी चीए तो यह कंटिनुटी आ रही है ओक्के है यह वाला सरकिट अर्थ भी नहीं है यह यहां पर ब्राउन से हम यहां पर रैड के उपर चेक करेंगे तो ओके है, क्रोसिंग भी नहीं है अर्थ भी नहीं है, तो वाइंडिंग तो फस क्लास है, कोई दिक्कात नहीं है अब एक बार इस्टेटर को यहां पर दोस्तों यह दिखिए, रोटर के अंदर यहां पर डाल कर चेक कर लेंगे, यहां पर कोई टचिंग वगारा तो नहीं कर रिये वाइंडिंग उसके बाद हम वाइंडिंग करेंगे तो इस्टेटर देखिए, यहां पर आराम से घुज गया है अंदर कोई प्रोलम नहीं, इसमें कहीं पर भी कोई टचिंग नहीं है, हाउजिंग और रोटर को तो रखते हैं साइड में, आप करेंगे मोटर को वारनिश, तो यहां पर यूज करेंगे डोक्टर एवन सूपर फास्ट ड्राइंग यहां पर इंसुलेशन वारनिश तो यह दिखे, बिल्कुल किलियर है और बहुत ही जल्दी यह फास्ट यह सूख जाता है, यहां पर अच्छे से डालेंगे वार वाइंडिंग के अंदर दोनों तरब से, पेपर के अंदर भी पूरा जाना चाहिए तो यह पूरा वारनिस हो जाएगा उसके बाद इसको तकरीबन दो या चार घंटे तो इसको सुखा नहीं पड़ेगा उसके बाद इसका जो एल्मूनिम हाउजिंगे इसको यहां पर इस्टेटर के अंदर फिक्स कर देंगे और इस मोटर को चला कर चेक करेंगे जिसका वीडियो भी आपको काफी जल्दी चैनल पर मिल जाएगा दोस्तो वीडियो कैसा लगा कमेट्स में जरूर बताएं वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें सेयर करें तो दोस्तो आपने देखा जो हमारी मोटर थी ये वाली फैन मोटर 3-phase 1400 RPM की इसकी वाइंडिंग बिल्कुल कम्प्लीट हो चुकी और इसके सभी कनेक्शन हमने निकाल दिये है अर्थिंग का वायर भी लगा दिया है और ओटो कट के कनेक्शन की जो लीड थी वो भी हमने इसमें लगा दिये है और बहुत ही अच्छी तरीके से इसकी फिनिशिंग कर दिये है कनेक्शन कर दिये है और इसको वारनिस कर दिया है अब इसको हम तकरीवन 3-4 गंटे सुखाएंगे उसके बाद में इसके बेरिंग रिप्लेस करके इसको फिट करेंगे और चला कर चेक करेंगे जिसका वीडियो भी काफी जल्दी आपको चैनल पर मिल जाएगा और इस मोटर का जो वाइंडिंग डेटा है वो भी आपको इस वीडियो के डिस्क्रप्शन में मिल जाएगा दी गई जानकारी वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सस्क्राइब करें मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में धन्यवाद जैहिंद